पहले वाले क्या करते थे कुछ करते थे अब आजकल मीडिया वाले आप लोग हैं सब का खुब छप वईवे करते हमसे गलती किया दूबार हम कभी उन्हों को साथ किये और फिर बाद में हटा दिया हम कभी इधर उधर नहीं जाएंगे मेरा रिस्ता था 1995 से ते बीच में कभी दो बार इधर उधर उधर वाओ गलती हुई और अब कभी इधर उधर नहीं होगा यह कभी कोई काम किया था जीव लोग लेकिन धुठ्षे हो सबके परचा छपता रहता हम आजकल देखते हैं बिहार के अखवार में दिल्ली के अखव सबार में भी छपा रहता है कि हम लोग सुरू से ही स्वास्त सेवाओं के सुधार में लगे हुए एक तो यहां की बात हो गई लेकिन एक बार जान लीजिए स्वास्त में जब हम लोग 2005 में आये थे तो क्या हालता स्वात्वस्ता हालत खराब थी सरकारी अस्पतालों में ड सती माह करिब-करिब 49 मरीज ही आते थे यारी एक दिन में एक या दो यह कुल मिला करके एक महिने में उतना होते थे इतना कम था तो जब हम लोगों ने जैसे ही सरकार में आये थे नौंबर 2005 की बात है तो 2006 से अस्पतालों में मरीजों को मुक्त दवा देने की सुरुआत की गई और इसके सुभारंब के लिए ततकालीन महा महिम उपरास्ट पती स्रधे स्री भैरो सिंग से खावत जी पटना आये थे उन्हीं को हमने रोत किया था वो आये थे और उसी महुद घाटन हुआ तो आप समझ लिए कि मरीजों के मुफ्त दवा का इंतिजाम हुआ तो ये सब काम सुरू कर दिया गया साथी डाक्टरों की बहाली की गई अस्पतालों में डाक्टरों की उपस्थिती सुनिश्चित कराई गई और मुफ्त स्वास्थ जांच एंबुलेंस की सुविधा की गई ये सब काम कराय गया अब सुविधाएं काफी अच्छी हो गई है अब जिसके कारणा आप जानते हैं प्रात्मिक स्वास्थ केंदर अभी जो आपको पहले बता रहते हैं प्रात्मिक स्वास्थ केंदर में एक महीना में 49 मरीज लेकिन अब इतना काम किया है कि प्रात्मिक स्वास्थ केंदर में हर महीने ग्यारा हजार से अधिक मरीज पहुँच रहे तो आप समझ लिजिए आप पहले वाले क्या करते थे कुछ करते थे अभी तक जितना बढ़ाई दें अब आजकल मीडिया वाले आप लोग हैं सब का खुप छप वईवे करते हम से गलती किया दू बार हम कभी उन्हों क को साथ किये अब फिर बाद में हटा दिया हम कभी इधर उधर नहीं जाएंगे हम लोग सुरू से साथ थे बताइए मेरा रिष्टा था उन्हीं सो पंचानवे से बीच में कभी दोबार इधर उधर उधर वाओ गलती हुई और अब कभी इधर उधर नहीं होगा होगा लेक जुठे हो सबके परचा छपता रहता हम आज कल देखते हैं बिहार के अख़वार में दिल्ली के अख़वार में भी छपा रहता कोई काम किया है क्या जो भी काम किया है हम ही लोग एक साथ थे हम लोगों ने दोनों ने मिलकर के सारा काम किया है यहां और उसी के चलते हुआ लोग अपना इधर से उधर जो भी लिया